सभी व्यूअर्स को मेरा नमस्कार। आज की इस वीडियो में आप लोगों से बात करने वाले हैं SSC CGL की post preference के बारे में। ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है, क्योंकि आप लोग इतनी मेहनत करते हो, इतनी मेहनत करके अपने सारे लेवल, सारे टीयर्स क्लियर करते हो, और उसके बाद अगर कोई आप गलत नौकरी चूज कर लो या किसी ऐसी नौकरी में चले जाओ, आपको पता ही नहीं कि भाई वहाँ क्या नौकरी होनी है, क्या होगा, आप किसी ऐसी जॉब में चले जाओ जो आपको चाहिए नहीं था वो मिल गया, तो भाई हो गई आपकी सारी मेहनत बर्बाद, सारी मेहनत पर पानी फिर जाएगा। तो मैं चाहता हूं कि आपको पता हो कि आपके जो एम है, जो आपका प्रेफरेंस है, यानी कि आपको होम पोस्टिंग चाहिए या आपको पावरफुल पोस्ट चाहिए, आपको यूपीएससी के लिए प्रिपरेशन करना है, आपको ज़्यादा सैलरी चाहिए, आपको फॉरेन घूमना है, आपको अच्छा वर्क लाइफ बैलेंस चाहिए, या गर्ल्स के लिए कौन सी नौकरी बेस्ट है, ऐसे और जितने भी फैक्टर्स हो सकते हैं, मैं चाहता हूं कि आप लोगों को हर चीज़ के बारे में पता हो, ताकि आप लोग वाइजली, आप लोग अच्छे से वो नौकरी चूज़ कर पाओ। क्योंकि भाई देखो, एक बार सरकारी नौकरी मिल गई, एक तो मिलना बहुत मुश्किल है, बहुत मेहनत चाहिए, उतनी मेहनत के बाद सरकारी नौकरी मिल गई तो जनरली आपको जिस एज में सरकारी नौकरी मिलेगी, आप करीब करीब तीस से पैंतीस साल तो नौकरी करोगे उस डिपार्टमेंट में। तो तीस से पैंतीस साल भाई या तो रो धोके करो कि यार मजबूरी में मिल गई नौकरी करनी है, या खुशी से करो, एंजॉय करके करो कि यार बहुत मज़ा आ रहा है, पैशनेटली मतलब अच्छे से मैं नौकरी कर पा रहा हूँ, मज़ा आ रहा है। तो मैं चाहता हूँ कि आप दूसरी कैटेगरी में हो और आप लोग अच्छे से एंजॉय करो। जो फर्स्ट मैंने आपको बताया, फर्स्ट में तो भाई आप परेशान हो जाओगे, और जो सेकंड मैंने आपको बताया, सेकंड में आप लोग अच्छे से एंजॉय करोगे और बढ़िया से आप लोग नौकरी कर पाओगे। तो इसीलिए मैं आप लोगों को सारे फैक्टर्स आप लोगों के साथ डिस्कस करना चाहता हूं, ताकि आपको post preference चूज करने में ईजी रहे। सबसे पहले बात करते हैं मोस्ट पावरफुल डिपार्टमेंट के बारे में, उसके बाद होम टाउन के बारे में हर चीज़ हम डिस्कस करेंगे। हम कोशिश करेंगे कि कोई भी चीज़ हमसे छूटे ना। तो देखो, पावरफुल अगर बात करूँ तो पावर जो है ना वो एक मिथ है, लेकिन फिर भी चलो पावर के बारे में हम बात करते ही हैं तो, और कहा जाए तो ये भी कह सकते हो कि सारे डिपार्टमेंट्स पावरफुल हैं, हर आदमी अपनी कुर्सी पर, हर आदमी अपनी सीट पर पावरफुल है, तो हर डिपार्टमेंट पावरफुल है। बट फिर भी इन सब में से अगर मुझे एक चूज करना हो पर्सनली, तो मेरे हिसाब से तो सीबीआई जैसा पावरफुल कुछ भी नहीं है। सीबीआई इंडिया में सबसे ज़्यादा पावरफुल ऑर्गेनाइजेशन है, CBI is the most powerful. तो भाई आप लोग भी कमेंट्स में बताना अपनी राय, आपका क्या मानना है। बाकी और अगर डिपार्टमेंट्स की बात करूं तो देखो, सीबीआई के बाद मेरे हिसाब से ईडी, एनआईए, ये बहुत पावरफुल डिपार्टमेंट्स है, बहुत अच्छे डिपार्टमेंट्स है। एग्जामिनर, पीओ, प्रिवेंट पीओ यानी कि प्रिवेंटिव ऑफिसर, उसके बाद income tax inspector, GST inspector, ये जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं ना, ये सारे के सारे पावरफुल डिपार्टमेंट्स हैं, आपको पावर एंजॉय करने को मिलेगी। लेकिन फिर भी देखो सीबीआई, ईडी, एनआईए, इनका मुकाबला तो कोई कर ही नहीं सकता। लेकिन और भी बहुत सारे फैक्टर्स हैं, जैसे कि वर्क लाइफ बैलेंस हो गया या होम टाउन में पोस्टिंग हो गई, और मतलब धीरे धीरे करके सारे डिस्कस करूंगा। और मैं, मेरी कोशिश रहेगी कि सारी चीज़ें डिस्कस कर लूँ, ताकि वीडियो के एंड तक ना आप लोग खुद बता पाओ कि आपको, मैं आपकी हेल्प करूंगा कि आपको अगर क्या चीज़ चाहिए तो किस चीज़ के लिए आपके लिए कौन सी जॉब हेल्पफुल है। बाकी भाई एक चीज़ है कि cgl 2023 आने वाला है, उसकी तैयारी में लगे रहो। cgl 2022 आप लोगों ने देख ही लिया होगा कि भाई जो कुछ लोग कहते हैं ना कि बहुत मुश्किल पेपर आता है, ऐसा कुछ भी नहीं होता। जनरली जो लेवल रहता है, जनरली प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पर ही बेस्ड रहता है। मैं हमेशा अपनी वीडियो में बताता हूँ, फिर भी आप लोगों को एक बार फिर बताना चाहूँगा कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मैक्सिमम से मैक्सिमम प्रैक्टिस करो। ये किरण पब्लिकेशन की बुक है, ये जीके की बुक है। जैसे ये जीके की बुक है ना, सिमिलरली हर सेक्शन की बुक आती है, जीके की, रीजनिंग की, इंग्लिश की, मैथ्स की, जितने भी सेक्शन होते हैं ना SSC CGL में और इस लेवल के एग्जाम्स में, उसके लिए सारी बुक्स आती हैं किरण पब्लिकेशन की। ये रीजनिंग की बुक है। इन सभी बुक्स का लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा।
आप लोगों को इन बुक्स से पढ़ना है, ये बुक्स आपके लिए रामबाण है, आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इन बुक्स को अगर आप बार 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 पढ़ लोगे ना, जितनी बार पढ़ोगे, मतलब चाट जाओ, छोड़ो मत, जितनी ज्यादा बार हो सकता है ना उतनी ज्यादा बार पढ़ो पढ़ो। और किरण पब्लिकेशंस की बुक बहुत अच्छी है, इनका जो लेवल रहता है ना एग्जाम में, जो एक्चुअल एग्जाम में जो लेवल आता है ना वैसा ही लेवल रहता है, क्योंकि मोस्टली प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही मिलेंगे आपको। और जो इनके सॉल्यूशन होंगे ना, सॉल्यूशन में प्रॉपर एक्सप्लेनेशन होती है। एक तो लॉन्ग मेथड से, यानी कि एक प्रॉपर जो नॉर्मल तरीका होता है उस तरीके से समझाया जाता है, और एक शॉर्टकट से समझाया जाता है आपको। तो जिन्होंने बुक्स नहीं ली हैं वो इन बुक्स से पढ़ लेना। किरण पब्लिकेशन की बुक्स बहुत अच्छी है, मैं खुद भी इन्हीं से पढ़ा हूँ। अब बात करते हैं बाकी चीजों के बारे में। अब देखो नेक्स्ट है होम टाउन। मेरे हिसाब से ना जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है ना कोई भी नौकरी लेने का, वो मेरे हिसाब से होना चाहिए होम टाउन पोस्टिंग। देखो ये पावर, ये ज़्यादा सैलरी, फॉरेन घूमना, ये सब चीज़ें ना कुछ समय तक तो अच्छी लगती हैं, लेकिन कुछ समय के बाद ना इंसान रियलाइज करता है कि यार अगर घर के पास नौकरी होती ना, जहाँ फैमिली रहती है, जहाँ पेरेंट्स रहते हैं, अगर वहाँ नौकरी होती ना तो नौकरी करने का मज़ा ही अलग होता। हो सकता है ये चीज़ सब लोगों के लिए ना हो, लेकिन देखो मेरे लिए तो ये चीज़ मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो सोचते हैं यार मैं कहीं भी रह लूंगा, उनके लिए भी मैं बताऊंगा कि अगर आप कहीं भी रह सकते हो तो क्या नौकरी अच्छी है। लेकिन देर से वरना आदमी समझता है कि होम टाउन वाली नौकरी का अलग ही मजा है। होम टाउन के लिए मेरे हिसाब से जो बेस्ट नौकरियां हैं, देखो जिनमें आपको होम टाउन मिलने के चांसेस हैं, वो जीएसटी इंस्पेक्टर एक ऐसी नौकरी है कि आप इंडिया के किसी भी कोने में रहते हो ना, ऑलमोस्ट हर जगह वैकेंसीज निकलती हैं अच्छी। तो आप इंडिया के किसी भी कोने में रहते हो तो आपको चांसेस हैं कि आप होम टाउन पोस्टिंग मिल सकती है। सिमिलरली जीएसटी में TA, similarly income tax inspector, ये सारी चीजें हैं। अब कुछ लोग होते हैं जिनके ना होम टाउन दिल्ली में होता है, तो अभी दिल्ली वालों के लिए बता दूंगा कि भाई दिल्ली के लिए कौन सी कौन सी नौकरी अच्छी है। कुछ लोग हैं जिनका होम टाउन कोस्टल एरियाज में है, जैसे कि गोवा में है, महाराष्ट्र में है, साउथ इंडिया में, उनके लिए बता दूंगा उनके लिए कौन सी नौकरी अच्छी है। बता ही देता हूँ, बाद में क्या बताना, अभी बता देता हूँ। देखो दिल्ली के लिए तो अगर आप लोगों को दिल्ली में नौकरी चाहिए तो दिल्ली में तो इतनी सारी नौकरियां हैं जो आपको दिल्ली में पोस्टिंग मिलती है, जैसे GST inspector, GST TA, income tax inspector, income tax TA तो मैंने आप लोगों को बताई दी। उसके बाद मंत्रालय की जितनी भी नौकरियां, एएसओ इन सीएसएस, उसके बाद ASO in MEA, ASO in MEA आपको दिल्ली में रहने को मिलेगा अगर होम टाउन दिल्ली में है। उसके बाद फॉरेन पोस्टिंग भी आप लोगों को मिलेगी अगर आप अगर आप लोग फॉरेन घूमने जाते हो। उसके बाद मैक्सिमम सैलरी की जहां अगर मैं बात करूं, देखो सैलरी तो उतनी ही है, लेकिन जब आप लोग फॉरेन घूमने जाते हो तो सैलरी के आपको वहां पर ना पर्क्स मिलते हैं, और मतलब सैलरी आपकी वहां इंक्रीज हो जाती है, पर्क्स मिलते हैं, तो आप कह सकते हो कि मैक्सिमम सैलरी है। और सीबीआई की भी सैलरी बहुत अच्छी है, सीबीआई में भी आपको स्पेशल अलाउंस भी मिलता है, सीबीआई की सैलरी बहुत ज्यादा है। एमईए की सैलरी ज्यादा इसलिए है क्योंकि जब आप लोग इंडिया से बाहर जाते हो तो आपको वहां पर्क्स मिलते हैं। उसके बाद जैसे मैंने बताया, अगर आप लोग साउथ इंडिया में रह रहे हो या कोस्टल एरियाज में रह रहे हो तो प्रिवेंटिव ऑफिसर और एग्जामिनर, इनके जैसी नौकरी तो है ही नहीं। कुछ साल पीछे चले जाओ, कुछ साल पीछे अगर आप जाओगे ना तो highest cut off, maximum cut off preventive officer और एग्जामिनर, ये दो ऐसी नौकरियां थी जिनकी मैक्सिमम कट ऑफ जाती थी। लेकिन अब क्या हो गया, अब उनकी कट ऑफ थोड़ी सी कम इसलिए जाने लगी क्योंकि लोगों को ना होम टाउन का क्रेज बढ़ गया कि यार घर के पास नौकरी चाहिए। जैसे मान लो नॉर्थ इंडिया का कोई है तो नॉर्थ इंडिया वाले सोचेंगे यार मैं वहां जाऊंगा, इससे अच्छा मैं यहाँ पे जीएसटी इंस्पेक्टर रह लेता हूँ, तो इस वजह से उनका थोड़ी सी कट ऑफ अब कम जाने लग गई। नहीं तो मेरे हिसाब से तो SSC CGL की जो बेस्ट नौकरियां हैं वो एग्जामिनर और प्रिवेंटिव ऑफिसर है। प्रमोशंस भी बहुत अच्छी हैं और बहुत पावरफुल नौकरी है। और हाँ, दिल्ली में पोस्टिंग के लिए और भी कुछ नौकरी है, जैसे मान लो आईबी में आपने नौकरी ली, आईबी भी देखो दो नौकरियां होती है, एक तो आईबी का एग्जाम अलग होता है, एक cgl के थ्रू भी आईबी में नौकरी मिलती है। तो उसमें वैसे तो ऑल इंडिया पोस्टिंग रहती है, लेकिन मैक्सिमम जो पोस्ट रहती है ना वो दिल्ली में रहती है। उसके बाद सीवीसी, कैट और मंत्रालय की जितनी भी नौकरियां, मतलब उन सब में आपको दिल्ली में पोस्टिंग मिलेगी। अब क्या क्या रह गया हमारा, उनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। देखो वर्क लाइफ बैलेंस जो है, वर्क लाइफ बैलेंस कुछ ऐसी नौकरियां हैं जिनमें बहुत ज़्यादा वर्कलोड है, उन नौकरियों को अगर आप छोड़ दो तो ऑलमोस्ट सारी नौकरियों में वर्क लाइफ बैलेंस अच्छा है। जैसे जीएसटी इंस्पेक्टर में, इनकम टैक्स इंस्पेक्टर में, डीए डिविजनल अकाउंटेंट में बहुत अच्छा वर्क लाइफ बैलेंस है। उसके बाद एएसओ में, सीएसएस में, इन सारी नौकरियों में मेरे हिसाब से अच्छा वर्क लाइफ बैलेंस है। कुछ ऐसी नौकरियां हैं जिनमें वर्कलोड बहुत ज़्यादा है, लेकिन देखो कुछ अपने नुकसान तो कुछ अपने फायदे। अब बात कर लेते हैं हम यूपीएससी प्रिपरेशन के लिए। देखो यूपीएससी प्रिपरेशन के लिए मेरे हिसाब से जो बेस्ट जॉब है, अगर आप लोग यूपीएससी की प्रिपरेशन करना चाह रहे हो तो डीए आप लोगों के लिए बेस्ट रहेगी। अगर आप लोग डीए बनते हो डिविजनल अकाउंटेंट, तो आप लोगों को अच्छा समय मिल पाएगा यूपीएससी की प्रिपरेशन करने का। बाकी और भी नौकरियां, जैसे अगर एएसओ को आप चूज करते हो तो भी आप लोगों को ठीक ठाक समय मिल पाएगा पढ़ाई करने का। और कुछ लोग पूछते हैं कि क्या मैं सीबीआई या ईडी या एनआईए में रह के यूपीएससी की तैयारी कर सकता हूँ, तो भाई वहाँ थोड़ा सा वर्कलोड ज़्यादा रहता है, वहाँ थोड़ा सा काम ज़्यादा रहता है, तो वहाँ आप लोगों को बहुत ज़्यादा समय नहीं मिल पाएगा यूपीएससी की प्रिपरेशन करने का। तो ये सब चीज़ों का आप लोग ध्यान रख लेना। अब बात कर लेते हैं बेस्ट जॉब फॉर गर्ल्स। वैसे तो भाई SSC CGL की सारी ही नौकरियां अच्छी हैं, आप कोई भी नौकरी उठा लो, कोई भी नौकरी खराब नहीं है, सारी नौकरियां गर्ल्स के लिए भी अच्छी हैं, बॉयज़ के लिए भी अच्छी हैं, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी फिर भी अगर इनमें से भी बेस्ट चूज करना हो तो देखो एएसओ एंड सीएसएस ये ऐसी नौकरी है कि ना एक किस्म से स्टेबिलिटी सी है कि बहुत ज़्यादा कुछ चेंज नहीं होने वाला आपकी लाइफ में। दिल्ली में नौकरी रहेगी ऑलमोस्ट पूरी उम्र आपकी, वहीं आप लोगों को नौकरी करनी है, फिक्स टाइमिंग्स है और फिक्स टाइमिंग्स में नौकरी करनी है, तो जनरली डेस्क जॉब रहती है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो मेरे हिसाब से बेस्ट जॉब तो है। बाकी और भी और किसी मिनिस्ट्री की नौकरी हो, या जैसे सीवीसी की जॉब हो गई, कैट की जॉब हो गई, जीएसटी इंस्पेक्टर भी अच्छी है, इनकम टैक्स इंस्पेक्टर भी अच्छी है, तो ये सारी ही नौकरियां कुल मिलाकर अच्छी हैं। अब ना इन सब चीज़ों का एक सार निकाल लेते हैं, यानी एक समरी सी निकाल लेते हैं इन सारी चीज़ों की, वो बता देता हूँ आप लोगों को फटाफट से। और एक ये बता देता हूँ कि अगर आपको घर के पास मतलब होम टाउन वाली दिक्कत नहीं है तो आप लोगों के लिए कौन सी नौकरी मेरे हिसाब से अच्छी रहेगी। देखो सार तो ये है कि कुल मिलाकर अगर आपको होम टाउन वाली नौकरी चाहिए तो मैंने आप लोगों को बताई दी है। अब अगर ऐसा है ना कि आप लोगों को घर के आसपास रहने की दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको बढ़िया नौकरी चाहिए कि बढ़िया मजा आए नौकरी करने में, रोज कुछ ना कुछ नया देखने को मिले, थ्रिल हो, एडवेंचर हो, अच्छी नौकरी हो, पावरफुल हो, तो जो कुछ मैं ऐसी तीन चार नौकरियां बताता हूँ जो मेरे हिसाब से बहुत ही अच्छी नौकरी है और बहुत बढ़िया नौकरी है, अगर घर के पास रहने की दिक्कत नहीं है तो। देखो एग्जामिनर, ये सीबीआईसी की नौकरी है, एग्जामिनर, उसके बाद सीबीआई में सब इंस्पेक्टर, उसके बाद प्रिवेंटिव ऑफिसर, उसके बाद ईडी और एनआईए, ये पांच नौकरियां। फिर बताता हूं, examiner, CBI, preventive officer, ED और एनआईए, ये पांच नौकरियां मेरे हिसाब से जो SSC CGL की बहुत ही शानदार नौकरियां अगर घर के पास रहने की दिक्कत नहीं है। उसके बाद अगर इंजॉयमेंट भी करनी है कि मतलब नौकरी भी अच्छी हो, मज़ेदार हो और हो भी घर के पास, तो मेरे हिसाब से जीएसटी इंस्पेक्टर, ये ऐसी नौकरी है कि पावर भी है, इंजॉयमेंट भी है, बढ़िया आप लोग एंजॉय करोगे, लाइफ अच्छी रहेगी, वर्क लाइफ बैलेंस अच्छा रहेगा और घर के पास नौकरी मिलने का अच्छा चांसेस है, होम टाउन है। तो कुल मिलाकर अगर टोटल बैलेंस देखा जाए तो टोटल तो भाई देख लो, आप खुद ही बता दो आपके हिसाब से क्या बेस्ट है। कमेंट करके बताना जरूर कि आपके हिसाब से क्या बेस्ट है और मैक्सिमम लोगों तक इस वीडियो को पहुंचाओ ताकि सबकी हेल्प हो पाए। और जिन्होंने अभी तक हमारा नया चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, Kapoor GuruCool क्लासेस, उसको फटाफट से जाकर सब्सक्राइब कर दो। ये Kapoor GuruCool है जिस पर आप वीडियो देख रहे हो, नया चैनल है Kapoor GuruCool क्लासेस। ठीक है, फिर मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में।